हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुजीत आप सभी का अपने चैनल PADHAI HELPER पर स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज से हम क्लास टेंथ CBSE बोर्ड का टारगेट बैच स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम कंप्लीट मैथ्स और साइंस का सिलेबस डिस्कस करेंगे। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं जो क्लास टेंथ CBSE बोर्ड में पढ़ते हों या वो किसी भी क्लास में पढ़ते हों, आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए ताकि हम किसी प्रकार का कोई भी वीडियो डालें तो उसका अपडेट आपके तक पहुंच सके। तो आज हम क्लास टेंथ केमिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर से शुरुआत करेंगे, यानी फर्स्ट चैप्टर है केमिकल इक्वेशन एंड रिएक्शन, उसकी बात करेंगे। तो चलिए हम सबसे पहले बात करते हैं चेंजेस की। ये हमारा जो भी एनवायरनमेंट है उसमें कितने टाइप्स के चेंज होते हैं? दो टाइप का, फिजिकल चेंज और केमिकल चेंज। और फिजिकल चेंज क्या होता है? फिजिकल चेंज होता है जैसे फिजिकल चेंज अगर आपसे कोई पूछे बोले कि फिजिकल चेंज क्या होता है, आप बताएंगे a change in which no new substance is form, कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है। A change in which no new substance is formed, कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है। ठीक, ये तुम्हारा किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? Physical change. फिजिकल चेंज में कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है, फिजिकल चेंज। और क्या लिखोगे फिजिकल चेंज के बारे में? फिजिकल चेंज आर रिवर्जिबल, क्या बताओगे? ये रिवर्जिबल होता है। फिजिकल चेंज आर रिवर्जिबल। ठीक, तीसरा पॉइंट आप क्या बता सकते हो फिजिकल चेंज के बारे में कि the property of product as similar to to property constituents reactants, यानी जो प्रोडक्ट बनता है उसके जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, जो उसके मॉलिक्यूल्स होते हैं, एटम्स होते हैं, उसकी जो प्रॉपर्टी होगी मिलेगी किससे? जो प्रॉपर्टी रिएक्टेंट्स की होगी। जैसे देखो फिजिकल चेंज अगर हम लोग बात करते हैं तो फिजिकल चेंज क्या होता है? फिजिकल चेंज जैसे हम आइस है, आइस को अगर हमने मेल्ट किया, क्या कर दिया? आइस को मेल्ट किया, आइस है, आइस को मेल्ट करोगे, मेल्ट करोगे तो क्या बनेगा? वाटर बनेगा। वाटर को फिर तुम लोग फ्रीज करोगे, ये क्या बन जाएगा? आइस बन जाएगा, बनेगा। तो ये तुम्हारा मेल्टिंग ऑफ आइस क्या हुआ? फिजिकल चेंज हुआ। जैसे एक हमारे पास मान लो क्या है, गुब्बारा है, एक हमारे पास क्या है, गुब्बारा है, इसमें हमने क्या भरा, एयर भरा, एयर भरा तो इसका क्या हुआ, शेप चेंज हो गया, इतना बड़ा गुब्बारा फूल गया, इसका शेप चेंज हुआ। अब बताओ हमने इससे क्या की, एयर को निकाल दी, जब एयर को निकाला तो फिर पुनः पहले वाली अवस्था में आ गया, यानी रिवर्स हो गया। पहले तो परिवर्तन हुआ इसमें, लेकिन फिर पहले वाली अवस्था में आ गया। तो देखो कभी भी जो फिजिकल चेंज होता है ना, no new substance is form, कोई नया सब्सटेंस नहीं बनेगा। और क्या होता है, ये रिवर्सिबल इन नेचर, ठीक ना, यानी जिससे आप शुरू किए हैं पुनः उसको गेट कर सकते हैं। जैसे आइस था, आइस को मेल्ट किया, वाटर बना, फिर वाटर को जो हमने फ्रीज करा तो पहले वाले हम आइस पे पहुंच गए, यानी रिवर्स उल्टा डायरेक्शन में गए, ठीक। उसके बाद देखो जैसे हमारे पास मानो एक रबड़ है, रबड़ को हमने क्या किया, फोर्स लगाया, इसे पुल किया तो ये फैल जाता है। जैसे हम फोर्स हटाते हैं रबड़ अपने पहले वाली सिचुएशन पे चला आता है। तो ये देखो ये भी क्या हुआ, हमने इसमें चेंज आया, चेंज, चेंज आया, लेकिन ये रबड़ था तो इस रबड़ के ही मॉलिक्यूल से रहे ना, इसमें कोई तो चेंजमेंट नहीं आया। तो वही आपका थर्ड पॉइंट ले, प्रॉपर्टी या प्रोडक्ट, यानी जो आपको चेंज होने के बाद जो आपको मिलता है वो क्या होता है, सिमिलर होता है टू प्रॉपर्टी ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट, यानी जो आपके पास जो शुरू में है ना उससे वो मिलता जुलता है, कोई नया चेंजमेंट नहीं होता है। तो अगर आपसे कोई बोले भाई साहब फिजिकल चेंज क्या होता है, तो बताओगे अब physical change in which no new substance is formed, a physical change are reversible in nature, property of constituents of product is similar to property of constituents to reactants. ये आपको तुमको बातें याद रखनी है, ये दो तीन बातें हैं। इसके अलावा आप बच सकते हो in physical change shape size of an object, object is change, ठीक ना। जब कोई फिजिकल चेंज होता है तो उसमें क्या होता है, किसी ऑब्जेक्ट के शेप में साइज में क्या हो जाता है, चेंज आता है, बदलाव आता है। ये हम किसकी बातें हो गई, सारी फिजिकल चेंज की हो गई। अब हम बात करेंगे किसकी, केमिकल चेंज की। किसकी बात करेंगे, केमिकल चेंज की। तो आपके एग्जाम में पूछा जाता है difference between physical and chemical change, तो आपको ये जो भी हम पॉइंट्स बता रहे हैं आपको इनको क्या करना है, रट लेना है, याद कर लेना है, ताकि जब आपसे बोर्ड एग्जाम में पूछे तो आप इजीली क्या कर सकें, बता सकें। देखिए अगर हम केमिकल चेंज की बात करें तो केमिकल चेंज में क्या होता है, ऑलवेज फॉर्म न्यू प्रोडक्ट। कोई एक ऐसा चेंज हो जिसमें क्या बने, एक नया प्रोडक्ट बने। जैसे कर्ड बर्निंग ऑफ पेपर, पेपर को अगर आप जलाएंगे तो तुम्हें क्या मिलती है, ऐश मिलता है, राख मिलता है, ठीक। Formation of curd, milk milk का किस में चेंज होना, कर्ड में चेंज होना। दूध से क्या बन गया, दही, ठीक। तो इसमें दूध के जो मॉलिक्यूल्स होंगे, दूध क्या लगेगा, मीठा हल्का। दही कैसी होती है, खट्टी होती है। दूध कैसा स्टेट में होता है, लिक्विड स्टेट में होता है। ये तुम्हारी दही कैसी होती है, सेमी लिक्विड होती है, ठीक, गाढ़ापन होता है इसमें बहुत ज्यादा, ठीक। और देखो दूसरा पॉइंट क्या बताओगे, अगर आपसे कोई केमिकल चेंज बोले, a change in which new substance is form, such type of change is known as chemical change. दूसरा पॉइंट क्या बताओगे, chemical change are irreversible in nature, ठीक ना। अगर मान लो यहाँ हमने हमारे पास क्या है, दूध है, दूध से क्या बन गया, दही, तो दही से फिर दूध नहीं बन सकता ना, रिवर्स नहीं हो रहा है। रिवर्स का मतलब होता है उल्टा, उल्टा रिएक्शन फिर पहले वाली अवस्था में तो जाएगा ना, ऐसा नहीं थोड़ी नहीं कि कर्ड को दूध में चेंज कर दोगे, नहीं होता है। ये मिल्क का दही में बदलना क्या होता है, केमिकल चेंज, यानी chemical change are irreversible in nature. Property of constituents of product totally different to property of reactants, ठीक। जो प्रोडक्ट बनेगा उसके जो मॉलिक्यूल्स होंगे, उसके जो एटम्स होंगे, उसकी जो प्रॉपर्टी होगी टोटली डिफरेंट होगी टू रिएक्टेंट्स। अब देखिए ये मिल्क है, मिल्क के मॉलिक्यूल्स या जो भी एटम्स होंगे जिससे ये मिल्क बना है, बिल्कुल डिफरेंट होता है कर्ड से। दही खाने में कैसी लगती है, खट्टी हल्की मीठी, लेकिन दूध मीठा लगता है, बिल्कुल अलग हुआ ना। दूध तुम्हारा बिल्कुल लिक्विड स्टेट में होता है, लेकिन कर्ड तुम्हारी क्या होती है, सेमी लिक्विड में होती है। तो ये तुम्हारे क्या हो गए, तीन तीन डिफरेंस हो गए in physical change and chemical change, ठीक। आपके एग्जाम में जब भी, भी पूछे कि write difference between physical and chemical change, तो आपको क्या करना है, ये सारे पॉइंट्स लर्न रखने हैं और यही सारे पॉइंट्स क्या करने हैं, लिखने हैं, ठीक। चलिए हम आगे बात करते हैं। देखो अगर आपसे पूछे कि केमिकल रिएक्शन क्या होता है तो क्या बताओगे, a chemical reaction is a process in which the original substance loss its nature and identity. यानी एक केमिकल रिएक्शन एक ऐसी प्रक्रिया होता है जिसमें कोई भी ओरिजिनल सब्सटेंस अपनी खुद की नेचर को क्या करता है, खुद की प्रकृति को या खुद की आइडेंटिटी को या खुद की पहचान को क्या करता है, लॉस कर देता है, खो देता है, and form a new substance with different property, और एक नया सब्सटेंस बनाता है जिसकी प्रॉपर्टी क्या होती है, डिफरेंट होती है। इसके अलावा देखो अब नया सब्सटेंस बनता कैसे है, प्रॉपर्टी में कैसे चेंज आता है, उसका पीछे रीजन क्या होता है, क्योंकि ब्रेक डाउन होता है, breaking of the chemical bonds and formation of new bonds. जो पुराना बॉन्ड होता है ना वो क्या होता है, टूटता है, और नया बॉन्ड क्या होता है, बनता है। इसी वजह से क्या होता है कि जो प्रॉपर्टी होती है रिएक्टेंट्स की वो टोटली डिफरेंट होती है प्रॉपर्टी ऑफ प्रोडक्ट की। अगर आपसे पूछे what is chemical reaction, तो आप ये लाइन लिखेंगे, a chemical reaction is a process in which the original substance lose its nature and identity and form a new substance with different property. ये आपका किसकी डिफिनीशन हो गई, केमिकल रिएक्शन की। यानी केमिकल रिएक्शन में क्या होता है, कोई भी सब्सटेंस अपने नेचर को, अपनी आइडेंटिटी को खो देता है और एक नई पहचान क्या करता है, बनाता है। यानी chemical reaction is a process in which always form a new product. इस बात को आपको याद रखना है। ठीक, चलिए हम आगे बात करते हैं इसमें। देखिए अब हम बात करते हैं पार्ट्स ऑफ केमिकल रिएक्शन की। अगर एक केमिकल रिएक्शन जब हम लिखते हैं तो उसके कितने पार्ट्स होते हैं, दो पार्ट्स होते हैं, रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट। अब रिएक्टेंट्स क्या होता है, ठीक, रिएक्टेंट्स क्या होता है, the substance, यानी जो सब्सटेंस किसी भी रिएक्शन में क्या करता है, पार्ट लेता है, भाग लेता है, वो क्या कहलाता है, रिएक्टेंट्स कहलाता है। यानी कोई भी सब्सटेंस जो रिएक्शन में पार्ट लेता है, भाग लेता है, उसको हम लोग रिएक्टेंट्स कहते हैं। और पार्ट लेने के बाद, भाग लेने के बाद जो बनता है उसे क्या कहते हैं, प्रोडक्ट कहते हैं। जैसे रिएक्टेंट्स क्या लिखोगे, the substance, the substance which take part, take part in chemical reaction, chemical reaction are called, called reactants. ठीक, प्रोडक्ट अगर आपसे कोई पूछेगा कि the substance, the substance which is formed, which is formed after chemical reaction, chemical reaction is called product. Pro, जब कोई केमिकल रिएक्शन हो जाता है और कोई सब्सटेंस बनता है, उस सब्सटेंस को हम लोग क्या कहते हैं, प्रोडक्ट। क्या कहते हैं उसको, प्रोडक्ट। समझे, क्या कहते हैं उसको, प्रोडक्ट। ठीक, और जो सब्सटेंस किसी भी केमिकल रिएक्शन में भाग लेता है उसे क्या कहते हैं, रिएक्टेंट्स। जैसे देखो, जैसे मैग्नीशियम है, ये ऑक्सीजन से इसको रिएक्ट कराओगे, ठीक, तो इससे बनता है मैग्नीशियम ऑक्साइड MgO, ठीक, ये आपका बनता है। अब देखो इनिशियली रिएक्शन में भाग क्या लिया, मैग्नीशियम और ऑक्सीजन, तो ये दोनों तुम्हारे क्या हो गए, ये दोनों हो गए तुम्हारे रिएक्टेंट्स। क्या हो गए, रिएक्टेंट्स। जब इनका रिएक्शन हुआ, ये जब एक दूसरे से रिएक्ट किए, क्या बना, मैग्नीशियम ऑक्साइड। क्या बना, मैग्नीशियम ऑक्साइड। अब मैग्नीशियम ऑक्साइड क्या हो गया तुम्हारा, ये हो जाएगा प्रोडक्ट। क्या हो जाएगा, ये तुम्हारा हो जाएगा प्रोडक्ट। तो समझो, तो कोई भी केमिकल रिएक्शन होता है उसके दो पार्ट्स होते हैं। ये एरो होती है, ये एरो ये दिखा रही है कि ये हमारा रिएक्टेंट्स किसमें बदल रहा है, प्रोडक्ट में बदल रहा है। किसमें बदल रहा है, प्रोडक्ट में बदल रहा है। यहाँ तो ये जो तुम्हारा जो भी चीज़ है जो पार्ट लेता है, भाग लेता है रिएक्शन में, उसको कहते हो रिएक्टेंट्स। और रिएक्शन होने के बाद जो चीज़ें बनती है उसको कहते हो प्रोडक्ट। इसमें प्रोडक्ट तुम्हारा हो जाएगा टू एम जी ओ और रिएक्टेंट्स हो जाएंगे मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन। ये दोनों चीज़ें क्या हो जाएंगी, रिएक्टेंट्स। ठीक, चलिए हम आगे बात करते हैं इस चैप्टर में। देखिए अब हम बात करते हैं कि जब हमें केमिकल इक्वेशन लिखनी है तो उसको कैसे लिखेंगे। ठीक, हमने इससे पहले पढ़ा केमिकल इक्वेशंस या केमिकल रिएक्शन के दो पार्ट्स होते हैं, पहला रिएक्टेंट्स, दूसरा प्रोडक्ट। ठीक, तो हमें ये भी तो समझना पड़ेगा ना कि हम रिएक्टेंट्स को किधर लिखेंगे, प्रोडक्ट्स को किधर लिखेंगे। ठीक, क्या क्या क्राइटेरिया होंगे इन दोनों को लिखने की। ठीक, तो हम इसको चलिए डिस्कस करते हैं। ठीक, सबसे पहले देखिए एक हम आपके सामने एक इन्होंने एक हम आपके सामने रिएक्शन लिखे हैं, कार्बन को रिएक्ट करा रहे हैं ऑक्सीजन से। तो जब कार्बन रिएक्ट करता है ऑक्सीजन से तो क्या बनाता है, कार्बन डाइऑक्साइड। क्या बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड। सी कार्बन ऑक्सीजन से रिएक्ट किया, क्या बना, कार्बन डाइऑक्साइड। देखिए कैसे हम लोग लिखेंगे, आपको पता है ये चीजें रिएक्शन में पार्ट कर रही हैं, भाग ले रही हैं, ये रिएक्टेंट्स होता है। तो the symbol of reacting elements are written on the left hand side. किधर लिखते हैं, दाएं बाएं हाथ की तरफ, लेफ्ट हैंड साइड लिखा जाता है। And plus between the different reacting substance, और प्लस चिन्ह दे देते हैं अलग अलग रिएक्टिंग सब्सटेंस के बीच में। तो आप समझ गए कि जब हम रिएक्टेंट्स लिखते हैं अपने लेफ्ट हैंड की तरफ लिखते हैं, किधर लिखते हैं, ये हमारा लेफ्ट हैंड है, तो इधर लेफ्ट हैंड की तरफ हम लोग क्या लिखते हैं, रिएक्टिंग सब्सटेंस को लिखते हैं। उसके बाद देखो the symbol of product form right on the right hand side, जो हमारा जो प्रोडक्ट बनता है उसको किधर लिखा जाता है, राइट हैंड साइड, यानी जो हमारा दायां हाथ है ना, इधर की तरफ हम लोग क्या लिखते हैं, जो हमारा प्रोडक्ट बनता है उसे किधर लिखते हैं, दाएं हाथ की तरफ लिखते हैं। And given plus sign between the different product, यहाँ पे एक ही प्रोडक्ट बन रहा है कार्बन डाइऑक्साइड, अगर और भी कुछ बनता तो यहाँ पे हम लोग प्लस, प्लस लगा के उसको आगे लिख देते। एंड एरो साइन, हमें एरो दिखाना है between reactants and product. Reactants and product के बीच में हमें एक तीर दिखानी है। देख रहे हो ना, यहाँ दिखाया जा रहा है कि जो रिएक्टेंट्स है किसमें परिवर्तित हो रहे हैं, प्रोडक्ट में परिवर्तित हो रहे हैं। Physical state of reactant and product are also mentioned. अब फिजिकल स्टेट भी बताना पड़ेगा, जो कार्बन है वो किस स्टेट में था, सॉलिड था। ऑक्सीजन है वो क्या है, गैस है। जो प्रोडक्ट बना वो क्या बना, गैस बना। तीन सारी चीज़ों को हमें क्या करना होता है, कोई भी जब हम लोग कोई केमिकल इक्वेशन लिखते हैं तो उसको मेंशन करना होता है, बताना होता है।
ये सारी बातें हमने आज की इस वीडियो में डिस्कस किया, ठीक। अगली जो वीडियो आएगी उसमें हम लोग केमिकल इक्वेशन को कैसे बैलेंस करें, how we balance chemical equation, उसकी चर्चा करेंगे, ठीक। उसके बाद हम लोग बात करेंगे टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन की, ठीक। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं जो चैनल पर नए हैं और क्लास टेंथ CBSE बोर्ड में पढ़ते हो या किसी भी क्लास में पढ़ते हो या किसी कंपटीशन की भी तैयारी करते हो, तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, क्योंकि PADHAI HELPER आप सभी के उम्मीदों पे खरा उतरेगा। अगर आप हमारा साथ देंगे, प्यार स्नेह दिखाएंगे, हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, तो हम भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि आपको अच्छा से अच्छा और बेस्ट कंटेंट दें, ठीक। तो जो भी हमारे स्टूडेंट्स जो चैनल पे नए हों और इस वीडियो को देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक हमारी इस वीडियो को पहुंचाइए। Thank you.